All right we back family so आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कैसे आप अपना टाइम सेव कर सकते हैं Pokemon Go में। आप डेली यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटी, बहुत सारी यहाँ पर टास्क करते होंगे Pokemon Go के अंदर एंड वहाँ पर आपका टाइम लगता है एंड कुछ कुछ जगहों पर कुछ कुछ ऐसे टास्क होते हैं जहाँ उन्हें कंप्लीट करते हुए आपका और ज़्यादा टाइम लग जाता है, उतना नहीं लगना चाहिए। आप ऐसी कौन सी ट्रिक यूज़ कर सकते हैं मैं आपके साथ क्या शेयर करने वाला हूँ। अगर उन ट्रिक्स का आप यूज़ करते हैं तो आपका टाइम बहुत ज़्यादा सेव होगा एंड Pokemon Go को आप ज़्यादा इंजॉय कर पाए, कर पाएंगे अगर आप ये tricks यूज करेंगे, क्योंकि आपका टाइम जस्ट सेव हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप कोई टास्क 30 सेकंड में कर रहे हैं तो आप यहाँ पर 10 सेकंड 15 सेकंड में कर सकते हैं। तो यहाँ पर धीरे धीरे करते हुए आपका टाइम भी सेव होगा, आप इंजॉय भी करेंगे एंड tricks जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हैं। सो फर्स्ट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ यहाँ पर रेड बैटल्स की, कि रेड बैटल्स में आप कैसे अपना टाइम सेव कर सकते हैं। आप जानते हैं ऑलरेडी यहाँ पर आप जब Pokemon को बीट कर रहे होते हैं वहां पर आपका बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है। मीन्स यहाँ पर आपको बैटल करनी होती है, टाइम वेस्ट नहीं बोल रहा हूं मैं इस चीज को यहाँ पर, क्योंकि आप गेम एंजॉय कर रहे हैं, गेम में तो अब टाइम लगेगा ही लगेगा, वो तो नॉर्मल सी बात है। लेकिन कैसे आप यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिक यूज करके जो यूजफुल नहीं है, एक स्किप का ऑप्शन होता है ना मोस्ट ऑफ गेम्स में कि आप इस एनिमेशन को स्किप कर सकते हैं, लेकिन Pokemon Go में ऐसा स्किप जैसा कुछ है नहीं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पता है जैसे आप रेड बैटल विन करते हैं, जैसे रिसेंट आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने रेजिगिगास की रेड बैटल्स करी एंड इसके बाद मुझे जस्ट पता है कि यहाँ पर मुझे बहुत सारे आइटम्स मिलेंगे एंड उनके एनिमेशन देखने को मिलेंगे। फर्स्टली तो यहाँ पर गोल्डन रास्पबेरी का, एक्सपी का, बॉल्स कितनी मिली वो, एंड एंड ऑल्सो जो अपडेट आए हैं बैटल्स में अभी कि आपको वो सब भी शो हो जाता है कि इसमें से बेस्ट प्लेयर कौन सा था, लास्ट अटैक किसने किया, वो सब चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाती हैं। तो आप उन्हें जस्ट एक सेकंड में स्किप कर सकते हैं। आप जैसे ही यहाँ पर बैटल विन करते हैं, मीन्स जिस लेजेंडरी Pokemon के आप रेड बैटल कर रहे हैं या फिर कहूँ तो किसी की भी रेड बैटल कर रहे हैं, जैसे ही वो यहाँ पर बीट होता है आपको जस्ट उसके बाद यहाँ पर एंड्रॉइड जो फोन होते हैं वहां पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कि आप बैक आ सकते हैं इस वाले ऑप्शन से, इस वाले बटन से। बस आपको जस्ट उसी समय वहां पर टैप करना है एंड आप डायरेक्ट एनकाउंटर करने लग जाएंगे जिस Pokemon की आप रेड बैटल कर रहे थे। तो आपका बहुत सारा यहाँ पर टाइम सेव हो गया। एंड अगर आप करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, यानी कि आपको वो चीज़ें देखनी है, तो आप वहां पर स्किप ना करके, आप यहाँ पर बैक का जो ऑप्शन है वो ना करके आप जस्ट वो एनिमेशन देख सकते हैं, वो भी अच्छे ही लगते हैं। लेकिन अगर आपको टाइम सेव करना है, अगर आपको और भी प्ले करना है, Pokemon Go को ज़्यादा टाइम तक प्ले करना है, तब आप यहाँ पर ये सब चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, ये समझ गए होंगे। एंड नेक्स्ट मैं आता हूँ Pokemon कैच करते वक्त आप कैसे यहाँ पर टाइम सेव कर सकते हैं। लास्ट में मैं आपके लिए एक और अच्छी ट्रिक शेयर करूंगा जो आपके लिए और भी ज़्यादा यूजफुल होगी। सो यस, अभी मैं बात करता हूँ यहाँ पर Pokemon कैच की, कोई हैक नहीं है, बस आपके लिए tricks हैं। सो यहाँ पर आपको करना है एक Pokemon पर टैप, यानी कि आपको जिस Pokemon को कैच करना है उस पर करना है टैप। एंड then जैसे ही वो आता है यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपने थंब का यूज करना है। आप इस पॉकीबॉल को भी, पॉकीबॉल वाला जो यहाँ पर सेक्शन है उसको भी स्वाइप कर सकते हैं। एंड बात करूँ यहाँ पर जो बेरी वाला ऑप्शन है उसको भी स्वाइप करके आपको बस वहां पर होल्ड कर कर रखना है आपके थंब को, यहाँ पर ये चीज करनी है। सो बस ये चीज जैसे आप करेंगे एंड उसके बाद आपको पॉकीबॉल थ्रो कर देनी है, उसके ऊपर आपको बस थंब हटाना है हटाना है एंड then उसके बाद आपको यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है सबसे ऊपर टॉप रन का, वहां पर आपको टैप करके बाहर आ जाना है एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर पोकेमॉन वो कैच हो चुका है। सो यस ये ये चीज़ें आप कितना ज़्यादा टाइम सेव कर सकते हैं इस ट्रिक का यूज़ करते हुए, आप समझ गए होंगे। And I think most of trainers ये यूज़ करते होंगे, लेकिन फिर भी नए जो ट्रेनर्स थे इसलिए मैंने कहा चलो ये शेयर कर ही देता हूँ मैं। एंड नेक्स्ट आप कैसे टाइम सेव कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर मैं अभी हूँ फ्रेंड वाले सेक्शन पर, जहाँ पर यहाँ पर जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं उन्होंने जो मुझे गिफ्ट्स भेज रखे होते हैं, जो मुझे भी भेजने होते हैं, तो अब मैं कैसे यहाँ पर ये चीज़ करूँगा। तो मुझे करना होगा यहाँ पर टैप करना होगा उस गिफ्ट्स को एंड गिफ्ट्स जैसे ही मैं ओपन करूँगा, आप यहाँ पर टाइम नोट करना कितना मुझे टाइम लग सकता है। यहाँ पर ऑलमोस्ट मैंने नोट करा तो मुझे यहाँ पर ट्वेल्व टू थर्टीन सेकेंड लगे इस चीज़ को करते हुए, यानी कि गिफ्ट को मैंने टैप करा एंड then उसके बाद यहाँ पर जितनी भी मुझे आइटम्स मिले उनके एनिमेशन, देन उसके बाद यहाँ पर जो मेरे फ्रेंड्स फ्रेंड्स के साथ जो लेवल इंक्रीज हुई वो सारी चीज़ें मुझे 15 ऑलमोस्ट सेकंड लग गए थे। एंड फिर मुझे यहाँ पर भेजना भी है उसको, तो वहाँ भी कुछ सेकंड लग जाएंगे। तो यानी कि आपको टाइम यहाँ पर देना पड़ता है एक फ्रेंड के साथ यहाँ पर गिफ्ट भेजते हुए। तो यही चीज़ आप कर सकते हैं यहाँ पर कि आपको कुछ नहीं करना, आपको बस आपके फ्रेंड ने जो आपको गिफ्ट भेजा है उस पर टैप करना है एंड ओपन करते हुए आपको यहाँ पर जो क्रॉस वाला जो ऑप्शन दिख रहा है बस उसको उसी टाइम जस्ट टैप कर देना है। भले एक बार नहीं हो तो आप बार बार कर देना, आप जस्ट यहाँ पर बैक आ जाएंगे। आपको जो भी यहाँ पर आइटम्स मिल रहे हैं, जो भी एनिमेशन, क्योंकि आइटम्स क्या देखने हैं वही सेम मिल रहे होंगे, पॉकीबॉल्स मिल रही होगी या फिर कहूँ तो बेरीज मिल रही होंगी, बस यही चीज़ है। आप वो चीज़ें नहीं देखेंगे, आप ज़्यादा से ज़्यादा गिफ्ट्स भेज पाएंगे, तो वो आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल होगा, ना कि वो आप एनिमेशन देखने जाएं। स्किप का ऑप्शन नहीं है, लेकिन ये छोटी सी यहाँ पर ये चीज़ है जो आप यूज़ कर सकते हैं। सेम चीज़ आप यहाँ पर गिफ्ट भेजते हुए भी कर सकते हैं, उसमें थोड़ा कम टाइम लगता है, लेकिन उस कम टाइम से भी आप कम टाइम में भेज सकते हैं गिफ्ट, यानी कि आपको बस गिफ्ट पर टैप करना है एंड आपको सेंड करके क्रॉस कर देना है। अब वो जैसे ही जा रहा होता है वो सारा जो एनिमेशन होता है वो आप यहाँ पर स्किप करके थोड़ा अपना टाइम सेव कर सकते हैं। तो ओके, अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर लास्ट की, जो मैंने पहले बोला था कि मैं आपके लिए लास्ट में एक अच्छी सी ट्रिक शेयर करूंगा, और ये जो ट्रिक है ये आपके लिए कम्युनिटी डे में या आपके लिए स्पॉटलाइट आवर में, आपको यहाँ पर जैसे आपको पोकेमॉन दिखा यहाँ पर आपको उसको, अब आप देखिए यहाँ पर टाइम कितना लग सकता है। मैं उस पोकेमॉन पर टैप करूंगा, ये चीज़ आएगी, यानी कि इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान से देखना, आप खुद यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको यहाँ पर टाइम लगता है। जैसे आप उस पोकेमॉन पर टैप करते हैं देन वो आता है, देन फिर आप यहाँ पर बैक जा पाते हैं, उसमें आपको टाइम लगता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कि आपको ए आर जो यहाँ पर मोड है उसको ऑन कर देना है एंड अब आप यहाँ पर पोकेमॉन टैप करें, अब जस्ट एक सेकंड में आपके लिए वो पोकेमॉन आ जाएगा। वो शाइनी होगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, नहीं होगा तो आप बैक आ जाएं। एंड सेम चीज़ यहाँ पर आप स्पॉटलाइट आवर में कर सकते हैं, क्योंकि स्पॉटलाइट आवर में एक पोकेमॉन का यहाँ पर स्पॉटलाइट आवर होता है, एक आवर के लिए आपको वही पोकेमॉन देखने को मिलता है। आपको उसके शाइनी से मतलब होता है, कभी-कभी यहाँ पर उस पोकेमॉन को कैच करने से मतलब होता है, लेकिन मोस्ट ऑफ टाइम यहाँ पर शाइनी से ही हमें यहाँ पर होता है। एंड जो यहाँ पर शाइनी कैच करने के ज़्यादा यहाँ पर मेन जो यहाँ पर गेम में वो शाइनी कैच करने के लिए एक्साइटेड होते हैं, उनके लिए तो और भी ज़्यादा यूजफुल होगी। बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको टैप करना है एंड then यहाँ पर ए आर मोड ऑन कर देना है पहले ही आपको, एंड फिर आप यहाँ पर back to back back to back Pokemons को चेक करते जाएं, आपका टाइम बहुत ज़्यादा सेव होगा। आप खुद यहाँ पर देख लेना, आप खुद ऑब्जर्व करेंगे, आप खुद कहेंगे कि हाँ इस चीज़ में भी आपका टाइम सेव हो रहा है एंड ये ट्रिक आप बहुत जगह यूज़ कर सकते हैं। तो ये, ये जो चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी है, कवर करी है, आप बताना आप यहाँ पर कितनी यूज़ करते थे, कितनी नहीं यूज़ कर सकते। मुझे हंड्रेड एंड टेन परसेंट पता है कि आप इनमें से दो या तीन ट्रिक तो यूज़ करते ही होंगे, या फिर कहूँ तो चारों ही ट्रिक यूज़ करते होंगे, और कुछ ऐसे ट्रेनर्स होंगे जो एक भी नहीं करते होंगे। यस, ये था इस वीडियो में, आप अपना टाइम सेव कर सकते हैं अच्छा खासा। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।